hello namaste pranam. कैसे बानी जा रउआ लोगन? त आशा करतानी कि आप लोग ठीक होइब जा। त आज एगो अउरी नया रेसिपी लेके हम हाजिर बानी, बेसन gatte ki sabji बनावे क रेसिपी, जौन की बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लागेला। अगर ई तरीका से आप लोग बनाइब जा त, जे तरीका से हम बता रहल बानी, बहुत ज़्यादा नरम और सॉफ्ट और स्वादिष्ट बनी। त चली जा बनावे शुरू करी जा। एकरा खातिर हम ले लेले बानी एक कटोरी बेसन, आ ये थोड़ा सा ले लेले बानी हम आधा चम्मच के लमसम अजवाइन। एके थोड़ा सा क्रश करके हम डाल देनी ताकि एकर स्वाद जौन बा और ज़्यादा बढ़ जाए। आधी छोटी चम्मच ले ले बानी हल्दी पाउडर, आ यहाँ जीरा भूज लेले रहनी ओके पीस लेले रहनी उ थोड़ा सा आधी चम्मच डाल देब, इससे जौन बाटे एकर स्वाद और ज़्यादा बढ़ जाई। एमा हम डालब थोड़ी सा गरम मसाला, ज़्यादा नइखे डाले के, तो थोड़ा सा गरम मसाला डालब। आ एमा फिर जाई थोड़ा सा नमक, नमक थोड़ा ही डाले के बाटे, ऐसे कि हमनी के सब्जी में भी नमक डाले के। आ ई थोड़ा सा हम मलाई लेले रहनी ह दूध क एक चम्मच क लमसम, तो ई डाल देवे के, तो हमनी क सब्जी जौन बाटे थोड़ा बहुत ज़्यादा मतलब एकर स्वाद और ज़्यादा बढ़ जाई। आ एमा दो से तीन चम्मच हम तेल डाल देनी ह। त तेल जौन बाटे हम डाल ज़्यादा ना डालनी है अभी, अभी हम थोड़ा थोड़ा करके डालब। तो देखी जैसे ही एकरा के हम थोड़ा सा मिला लेब, कुल चीज़ जब बढ़िया से मिला लेब जना तो बहुत जल्दी एकर मतलब डोज बन जी। तो देखी एमा थोड़ा सा हम मतलब पानी भी इस्तेमाल कइले रहनी है, वो गरम पानी हल्का सा दो तीन चम्मच, ज़्यादा पानी नहीं। और तेले से हम मतलब एकरा के एकर मतलब ई सान लेनी है। तो ऐसे ही आप लोगों के मिला लेवे के बाटे। एके थोड़ा देर तक अच्छा से मतलब आटा जैसे गूंदल जाला वैसे गूंद के बढ़िया से मिला लेवे के, ताकि हमनी के जौन गट्टा बाटे ई दो भाग में ऐसे तोड़ के कर लेवे के, ताकि सॉफ्ट बन के हमनी के गट्टा तैयार हो। तो देखिए कितना बढ़िया हम जितने के मिलाइब जाना आटा नहीं गूंदब जा उतने बहुत ज़्यादा मतलब ई एकदम सॉफ्ट बन के तैयार हुई। तो एके देखिए दो भाग में हम कर के एके लंबा लंबा ऐसे ही एकर मतलब अथु बना लेवे के बाटे। आ एकर फिर भी हम अभी पीस करब छोटा छोटा, ऐसे कि एके हमनी को उबाले के बाटे। तो एकर देखी जाए चार भाग में हम एके कर ले। चार भाग कइला के बाद एके थोड़ा सा और पतला कर लेब हम। आ यहाँ रखले रहनी हम गरम पानी होखे के, तो हमार पानी उतना गरम नइखे भइल, लेकिन पानी थोड़ा ज़्यादा गरम कर लेब जा ताकि ये आपस में चिपके ना। तो हम देखी जाए चारों के एमे डाल देब और थोड़ा थोड़ा दूरी पर करके डालब और एकरा के आँच थोड़ा सा हल्के रखब और धीरे धीरे ही खोल के पाँच से सात मिनट में ये हमनी के जौन बा गट्टा ये तैयार हो जाई। तो देखी जाए अब एकरा खातिर तब तक हम ये खौलता तब तक हम यहाँ ग्रेवी खातिर यहाँ ले लेले बानी हम टमाटर पीस लेले रहनी मिक्सी जार में तीन टमाटर ले ले रहनी है। यहाँ दो से तीन प्याज, हरी मिर्च दो गो ले ले रहनी है। आ यहाँ ले ले रहनी थोड़ा सा धनिया पत्ता जौन की काट ले ले रहनी है और ई कुल काट के पीस के हम तैयार कर लेले बानी। अब ओकर बाद देखी यहाँ मसाला में लेनी है हम आधा चम्मच जीरा, एक चम्मच गरम मसाला, आधी चम्मच यहाँ लेनी है हल्दी और देखी यहाँ थोड़ा सा नमक ले ले बानी। नमक आप स्वाद अनुसार ले लेब जा। आई देखी लहसुन, अदरक और लाल मिर्च का पेस्ट तैयार कर लेले रहनी हम पीस के। तब ऐसे ही कर लेवे के बाटे। यहाँ देखी जाए निकाल देनी हम गट्टा और हमार गट्टा जौन बा इ ठंडा हो गइल बाटे। तब एकरा के हम छोटा छोटा पीस में काट लेब। ठंडा हो जाई थोड़ा सा तबे काटे के बाटे ताकि मतलब ई चिपके ना। तो देखी जाई काट काट के सही एकरा से बड़ा पीस नहीं करे के, ऐसे ही छोटा छोटा हमनी का पूरा गट्टा काट के तैयार कर लेवे के बा। तो एक बार ई तरीका से बनाइब जा सब्जी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेला। तो देखिए जब पूरा काट के हम यहाँ तैयार कर लेले बानी। एते एते पीस हम कटले बानी, ऐसे ही काट लेवे के बाटे आप लोगन के। अब कटला के बाद एकरा के थोड़ी सा हमनी का तले के, तलला से का होला ना कि स्वाद जौन बा सब्जी का ना दुगुना हो हो जाला अगर ए तरह तलब जाता। तो थोड़ा सा ही तेल में हमके तले के बाटे, थोड़ा थोड़ा डाल के दो बार में हम पूरा गट्टा के जौन बाटे तल लेब। तो ऐसे ही आप लोगन के तल लेवे के बाटे, ज़्यादा तेल मत डालब जा। और देखी जाई तल के सही अब निकाल लेब। ज़्यादा तले के नइखे एकरा के, काहे कि हमनी के पक गल रहल, लेकिन फिर भी तलला के बाद एकर स्वाद थोड़ा और ही ज़्यादा बढ़ जाला। तो यही से हम तल लेतानी। ये तरीका से बनाइब जना तो सब्जी बहुत ज़्यादा आप लोगों को टेस्टी बनी। तो देखी जब पूरा गट्टा जौन बाटे हम तल के निकाल लेले बानी। अब एमा जौन तेल बचल रहल वही तेल में हम डाल देले बानी जीरा। आ यहाँ जौन प्याज कटले रहनी हम उ प्याज के एमा डाल देब। आ डालला के बाद एके भून लेब दो से तीन मिनट तक, जब तक ई मतलब एकर कलर थोड़ा सा बदल ना जा तब तक एके हम भूनब। तब भूनला के बाद देखी जा अब हमार प्याज कुछ हद तक भुना गइल बाटे। अब ओकर बाद देखी जा एकर कलर बदल रहल बाटे। तब ई भुना जइते एमा हम डाल देब टमाटर, जौन पिसले रहनी हम टमाटर उ डाल देब। आ ओकर बाद थोड़ा सा पानी डालब एमा, ज़्यादा नहीं डाले के अभी। एकरा के कम से कम आप लोगन के पाँच से सात मिनट तक मसाला के भुने के बाटे। अब देखिए एमा हम डालब चटनी जौन की अदरक, लहसुन और लाल मिर्च क बनैले रहनी है। आ हल्दी डाल देब, गरम मसाला, पूरा मसाला डाल के हम एके पाँच से सात मिनट तक भूनब।
मसाला जब बढ़िया से भुना जाला ना तो सब्जी का स्वाद जौन बा ना उ बढ़ जाला। तो मसाला हमेशा कम आंच पर और बढ़िया से भूनब जा तबे सब्जी आप लोगन क बढ़िया बनी। तो देखी जा यहाँ हमार मसाला भून के हो गइल बाटे बिल्कुल तैयार। अब एमा डाल देब हम पानी। तो पानी देखी जा डलनी है जौन गट्टा हम पकैले रहनी ह तो वही का पानी बचल रहल ह, उहे पानी हम एमा डाल देनी ह। तो ओके डालब जना तो जौन स्वाद बा ना सब्जी क और ही ज़्यादा बढ़ जाला। एमा अलग से भी हम गरम पानी रखले रहनी है उ डाल देब, काहे कि जब ई बेसन है ना तो ई थोड़ा सा बाद में जैसे ठंडा होला सब्जी एकर ना तो थोड़ा सा ई गढ़ाला, तो ए वजह से एमा पानी थोड़ा ज़्यादा रखे के बाटे। और देखी एमा नमक डाल देब हम। नमक आप लोग स्वाद अनुसार डालब जाए, ऐसे कि जौन गट्टे बनैले रहनी है जा उमा भी नमक डलले रहनी है जा, तो ऐसे नमक हिसाब से डालब जा, नहीं तो ज़्यादा लागे लगी। अब देखिए ये पानी जब हमनी के मसाला का पानी जब खौले लगी ना तब भी एमा गट्टा डाले के बाटे। तब ऐसे ही डाल के एके पाँच मिनट तक हमनी का पकावे के। और देखी जाए पाँच मिनट हो गइल बाटे। अब पक के हमनी का गट्टे का सब्जी हो गइल बाटे तैयार। अब देखी इतने गाढ़ा रखे के बाटे, ज़्यादा पानी नहीं रखे के। और देखी जब बहुत ज़्यादा ये सब्जी टेस्टी लागेला। तो एकरा के आप लोग चाहब जब तो चावल के साथ, रोटी के साथ, पूड़ी के साथ खाई जब बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी लागेला। एमा हम धनिया पत्ता से गार्निश कर देनी है। तो ई हमार वीडियो आप लोगों के कैसन लागल होई, अच्छा लागल होई तो लाइक करब जा हमार वीडियो के, subscribe करब जा और comment करके हमके ज़रूर बताइब जा कि बेसन के gatte ki sabji आप लोगन के कैसन लागल ह। तो अपन बेहद ख्याल रखी जा। हम मिलतानी आप लोगन से अगला वीडियो में, तब तक के लिए dhanyavad.